ओ मामा हाँ चिड़िया।
हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. तो जिस दिन शाम का अर्घ था ना, उस दिन का ये क्लिप है। और दोपहर के टाइम क्या था कि जो कोशी होता है उसमें डालने के लिए और छठ माता पे चढ़ाने के लिए प्रसाद बनाना होता है, तो पूड़ी और ठेकुआ बनाना होता है। तो अभी मैं पूड़ी आटा गूंद ली थी और आटा गूंदने के बाद कम से कम पच्चीस पूड़ियाँ तो बनानी थी और फिर चढ़ाना भी था, तो ज़्यादा हो जाता, तो ज़्यादा ही मैंने उसी के अकॉर्डिंग आटा भी गूँथा था। और मैं अभी बोलने के बाद अभी फ्राई कर रही हूँ और उसके बाद ठेकुआ भी बनाना है। तो क्या था ना, हमें थोड़ा सा लेट हो गया था। पहले तो किचन वगैरह साफ़ करना होता है, तो भाभी ने सब साफ़ किया था। और फिर डुग्गू की भी तबीयत ख़राब है, उनकी भी तबीयत ख़राब है, ऐसे ही चल रहा था सारा कुछ। तो पूड़ी लगभग अभी ना फ्राई हो चुकी है, दो से तीन बैच और फ्राई करना है, बस ये हो जाएगा। उसके बाद ठेकुआ की तैयारी करनी है, साथ ही साथ एक चावल होता है के जितने भी दीपक वगैरह होते हैं उसके ऊपर लगाना होता है, तो उसको भी अभी पीसना है। तो यहाँ पे अभी ना भाभी जो ठेकुआ होता है ना उसका आटा भी बनाने के लिए आई है, तो उसमें गुड़ डालना होता है, साथ में जो गेहूँ का आटा होता है, कनक जिसको बोलते हैं, उस आटे से ही बनेगा ये भी। तो आटा अलग से ख़रीद के आया था, तो वो बस ठेकुआ की तैयारी कर रही है। और पूड़ी अभी फ्राई हो चुका है। बीच में स्पर्श को खाना भी मैंने देने के लिए गई थी क्योंकि वो रो रहा था, और यहाँ पे पानी मैं दे रही थी कि गूँथने के लिए, और थोड़ा सा ज़्यादा बनाना था क्योंकि चलो पूड़ी तो छोटे छोटे बना दिए, लेकिन ठेकुआ एकदम छोटा भी नहीं बन सकता है। उसको फिर या तो बेल के बना दो या फिर उसको ठोक के बनाना होता है। तो मम्मी ने बोला बेल के ही बना दो, तो बस वैसे ही बन रहा था अभी। और यहाँ पे लगभग देखिए ठेकुआ अभी फ्राई हो ही रहा है और <laughs> मेरा ब्लॉग लेट जा रहा है, थोड़ी सी तबीयत ठीक नहीं है मेरी, इसी वजह से आवाज़ से ही आप लोग को लग रहा होगा। तो बस यहाँ पे देखिए इतना सारा बचा है और थोड़ा जितना भी है ना, और इसमें आम की लकड़ी लगाई गई थी, जैसे इसको बोलते हैं ना कि मिट्टी के जो चूल्हे होते हैं उसको बनाया जाता है और उस पर ही बनाए, उस पर ही ये सब बनाया जाता है, बट वो नहीं हो पाता है तो मम्मी आम की लकड़ी लगा देती है। और मम्मी ज़्यादा कुछ नहीं कर रही थी क्योंकि मम्मी की तबीयत अभी भी ठीक है नहीं, जैसे तैसे वो अभी फास्ट कर रही है, वो भी एक ही फास्ट कर रही है। और बस अपनी तैयारी कर रही थी, जो भी चीज़ें थी वो रख रही थी। और यहाँ देखिए डुग्गू छठ माता जो बनाया गया ना, उसको आके देख रहा था डुग्गू कि ये क्या है, और एकदम ध्यान से देख रहा था कि ये क्या है। वो उसको पता नहीं था, लेकिन अब होते ना बच्चों को कोई भी चीज़ें दिख रही है उस पर अबीर वगैरह लगाया गया तो एकदम बीच में ही बनाया गया था, तो वो अचानक से आके देखने लगा। तो मैं उसको पकड़ के अभी साइड की, लेकिन बार बार वो वहीं जा रहा था। और इधर छत पूरा वॉश किया गया था, उसके बाद ये सब कुछ बनाया गया। देखिए इसके हेयर भी ना कल कट हो जाएंगे सुबह में। तो बस इसके अभी शैम्पू हुआ था और स्पर्श यहाँ पे भाभी से बोल रहा था कि दादाजी के पास ले चलो, तो भाभी बोल रही थी हाँ ले चलेंगे, दादाजी के पास कल चलेंगे। तो बस वो एक दिन कल आया और आज फिर परेशान कर दिया कि दादाजी के पास जाना है।
और अभी इस टाइम पे आ, सभी लोग आ गए हैं छठ माता पर। जैसे दूर बहुत लोग घाट पे जाते हैं, बहुत लोग छत पे जाते हैं, तो उसी तरीके से किया जाता है। दौरा सर पे रखना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है, इसमें सारी पूजा की चीज़ें होती है। तो मैं सोची इधर से तो मैं अभी आ नहीं पाई थी, स्पर्श को रेडी करा रही थी, बाकी सारे लोग अभी आ गए हैं। और आते से ही अर्घ दिया जाता है डूबते हुए सूर्य को, और सुबह सुबह उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है। तो डुग्गू की तबीयत भी अभी ना ठीक है नहीं, तो उसको भाभी गोद में ली हुई थी। और ये साड़ियाँ जो मम्मी रख रही है ना, ये दो या तीन साड़ियाँ थी कुछ, ये सब मम्मी चढ़ाएंगी। जैसे मन्नत वगैरह होता है, कुछ बोल के रखो तो उसके अकॉर्डिंग ही मतलब किया जाता है। अगर मम्मी ने कुछ बोला होगा साड़ी वाड़ी चढ़ाने का तो उसके उतना साड़ी वो चढ़ा रही थी। और बस मम्मी अभी दे रही है शाम का अर्घ। और मैं अभी आई नहीं थी, स्पर्श को भेज दी थी, लेकिन बस मैं सोची ना कि जल्दी जल्दी तैयार होके मैं भी निकल के आती हूँ। तो भाई फ़ोटो वगैरह ले रहा था और कैमरा ये भी मैंने लगाया नहीं था, ये भाई ने ही कैमरा लगा दिया था मेरा, तो थोड़ा बहुत रिकॉर्ड हो गया, नहीं तो जैसे मॉर्निंग से बहुत ज़्यादा शूट नहीं की थी। तो मैं भी अभी आ चुकी हूँ और आने के बाद फिर यहाँ पे बैठ के एक्चुअली ना बैकग्राउंड मुझे म्यूट करना पड़ा था क्योंकि बहुत सारे सॉन्ग्स बज रहे थे। हमारे घर में ही नहीं, आसपास में भी इतने सारे, मतलब एक माहौल सा होता है ना छठ पूजा का, वो रहता है, तो हर जगह ही सॉन्ग्स बजते रहते हैं। तो इसीलिए मैंने ना कई बार मैं डालती हूँ, लेकिन वो फिर क्लेम आ जाता है, क्योंकि दूसरे का कुछ भी कंटेंट यूज़ करना वो क्लेम तो आ ही जाएगा, यूट्यूब ही दे देता है। तो इसीलिए किसी और का कंटेंट क्या यूज़ करना, <laughs> म्यूज़िक जो भी है वो यूट्यूब का ही मैं यूज़ करूँगी। एंड बस यहाँ पे मम्मी यहाँ पे घाट की जो पूजा होती है ना वो अभी कर रही हैं और सभी लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो मैं भी यहाँ पे आ चुकी हूँ, पापा डुग्गू को लेके बैठे हुए हैं, भाई है, छोटे भाई से मैं बहुत दिनों बाद मिली हूँ। और यहाँ पे भाभी, मम्मी, भाई, रोहित और स्पर्श। और मैं यहाँ पे स्वीट्स वगैरह जो लेके आई हुई थी ना घर से, तो मम्मी ने उसको लिया नहीं था, बोली कि तुम छठ माता पे चढ़ा देना, क्योंकि साड़ी वाड़ी मैं कुछ लेके आई नहीं थी, तो फ्रूट्स और स्वीट्स थे वो मम्मी ने मेरी तरफ से चढ़ा दिए। और बस यहाँ पे डुग्गू बार बार जा रहा था ये क्या हो रहा है, क्योंकि वो उसका फर्स्ट टाइम फर्स्ट छठ पूजा है। लास्ट टाइम छठ पूजा में वो हुआ नहीं था, अभी उसके चार से पाँच दिन बाद हुआ था। तो उस टाइम बस वेट हो रहा था कि डुग्गू आएगा आएगा, और इस साल देखिए छठ पूजा में उतना बड़ा भी हो गया है। तो बस यहाँ पे फ़ोटोज़ वगैरह भी क्लिक हुए, मैंने रील्स वील्स भी बनाए हुए थे, मतलब उतना ज़्यादा तो नहीं, लेकिन थोड़े जो बहुत जो भी बनाए हैं वो मेरे इंस्टाग्राम पे है। तो इंस्टाग्राम पे आप अगर आप लोगों ने फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लेना, indian youtuber sarika, और अच्छे अच्छे रील्स देखने के लिए।
उस टाइम से दूर से ही शूट कर रही थी तो मैंने थोड़ा सा हैंड में कैमरे को लेके और मम्मी को भी अच्छे से कैप्चर किया, भाई को भी कैप्चर किया। और यहाँ पापा हैं, छोटा भाई है और स्पर्श है। ये आए नहीं, ये इनको गांव पे जाना था तो ये नहीं आए। तो चलो कोई नहीं, दो तीन साल से तो यहाँ आते ही हैं छठ पूजा में। तो बस यहाँ पे जो भी यहाँ पे मन्नत होती है ना वो मांगा जाता है, बोला जाता है सुबह से मतलब शाम से जब भी पूजा शुरू होती है ना सुबह तक जो भी मन्नत मांगो वो पूरी होती है। तो मुझे भी जो मांगना था वो मैं मांग रही हूँ, भगवान करे जल्दी से पूरा हो। और मम्मी यहाँ पे सबको यहाँ के चावल और चने जो होते हैं ना, काले चने, वो दे रही हैं सबको छठ माता पे डाल के, और उसके बाद प्रणाम करना होता है और मन्नत मांगना होता है। और ये हमारे साइड का बहुत ही ज़्यादा मतलब बोलते हैं ना एकदम फेमस फेस्टिवल है और बहुत मतलब मन्नत पूरे पूरा करने वाला भी है, इस टाइप से है। और ये खास करके बच्चों के लिए ही किया जाता है, तो सारे लोग अपने बच्चों के लिए करते हैं। अगर जिनके बच्चे नहीं हैं वो भी करते हैं मन्नत मांग के, तो वो भी पूरा होता है शायद, मतलब जहाँ तक मैं सुनी हूँ। तो बस यहाँ पे अब ना यहाँ से हमारा जाने का भी टाइम हो रहा है, मतलब ये घाट से जाने का टाइम हो रहा है। ना मैं प्रणाम जैसे कर रही थी ना, जैसे स्पर्श ने मुझे देखा वैसे ही सेम करने लगा। जब मैं उठ गई ना तब मम्मी ने बोला कि जैसे तुम कर रही थी ना वैसे ही स्पर्श भी देख के तुमको कर रहा था। <laughs> तो मुझे भी हंसी आई। एक देखा ना एक बार उठ के कि वो मैं अभी झुकी हुई हूँ तो वो भी फिर से झुक गया था। ये रहा भाई जो आज मेरी वीडियो बना रहा है। वीडियो में तो बड़ा ही कम आता है फ़ोटो वगैरह क्लिक करवाने का, अब इनको <laughs> शौक नहीं रहा, पहले बहुत फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करवाता था। तो बस यहाँ से अभी हम लोग जा रहे हैं, जितनी भी चीज़ें होती है सब लेके जा रहे हैं और फिर सुबह के टाइम ये सारी चीज़ें लेके आना होता है यहाँ पे। उसके बाद टाइम आ जाएगा ना कोशी भरने का, मतलब जैसे यहाँ से जाते हैं उसके बाद थोड़ा बहुत अंधेरा होता है तो कोशी भरने का टाइम, ये सारे गन्ना लेके आ रहे हैं। और ये गन्ना वैसे तो बहुत सारे लोग बारह करते हैं और चौबीस भी करते हैं, तो मम्मी ने मन्नत मांगा था वो पूरा हुआ। मतलब ऐसे ही माना जाता है कुछ भी शुभ काम होता है या फिर कुछ मांगे रहो पूरा होता है तो फिर कोशी भरा जाता है।
तो इस बार हमारे घर चौबीस कोशी भराएगा। कुछ ना कुछ हुआ मतलब पूरा मैंने मम्मी से पूछा नहीं। तो बस यहाँ पे या फिर नया कुछ भी होता है ना तो भी भरा जाता है। तो यहीं पे कोशी भरा भरा जाएगा क्योंकि बोला जाता है आँगन में भरते हैं, बट हमारे घर में तो अंदर आँगन नहीं है, यही खुली जगह है, तो यहीं पे होगा। और स्पर्श यहाँ पे बेड पे बैठा हुआ था। तो गाइस इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर ब्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लोग लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। और डुग्गू की तबीयत ठीक नहीं थी तो उसको मैं अभी गोद में लेके यहाँ पे खड़ी थी, लेकिन उसको थोड़ी सी ना वोमिटिंग वोमिटिंग सी लग रही थी, बार बार उसको फील हो रहा था कि वोमिटिंग होगा। और जैसे मैंने यहाँ पे लिया ना वैसे ही उसने ना अभी वोमिटिंग भी कर दिया था। तो मतलब मुझे पहले पता नहीं था, लेकिन जब किया तो फिर मैं उसको अंदर लेके चली गई और थोड़ी सी उसको ठंड लग गई है, कोल्ड वगैरह हो गया है। तो गाइस चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye, take care, love you all.